हेलो गाइस, तो आज का जो हमारा क्वेश्चन है इसमें हमें दे रखा है for a ray of light refracted through a prism of angle 60 degree, the angle of incidence is equal to the angle of emergence, each equal to 45 degree. Find the refractive index of the material of the prism. और हमसे पूछ रखा है कि इस प्रिज्म का refractive index कितना होगा। और गाइस यहाँ हमें दे रखा है एंगल ऑफ द प्रिज्म जो कि है 60 डिग्री, और यहाँ पे हमें बोल रखा है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ इमरजेंस दोनों 45 डिग्री के इक्वल हैं। और गाइस हम एक फॉर्मूला जानते हैं R one plus R two is equal to A, ये वाला फॉर्मूला हम जानते हैं। और गाइस यहाँ पे हमें बता रखे हैं कि एंगल ऑफ इंसिडेंस और इमरजेंस 45 डिग्री के इक्वल है, यानी कि ये केस है एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन का। और हम जानते हैं कि एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन के केस में R one is equal to R two वो दोनों इक्वल हो जाते हैं, इसलिए मैंने इसे यहाँ आर मान लिया है। और हम यहाँ पे अब आर वन की जगह भी आर लिख दूंगा, आर टू की जगह भी आर लिख दूंगा, तो ये टू आर हो जाएगा is equal to A, R is equal to A by two. A हमें कितना दे रखा है angle of prism 60 degree, इसको 2 से डिवाइड कर देंगे तो 30 डिग्री आ जाएगा। अब हम फर्स्ट सरफेस पे स्नेल लॉ अप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा स्नेल लॉ के हिसाब से हमारा एंगल ऑफ इंसिडेंस 45 डिग्री है, 1 into sine 45 degree is equal to nu, या ये है हमारा refractive index of the prism, और ये है साइन 30, यानी कि आर वन मान सकते हैं क्योंकि आर वन और आर टू इक्वल ही है। और हम फर्स्ट सरफेस पे स्नेल लॉ भी अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ से हमारा न्यू जो होगा सोल्व करने पे आएगा रूट टू, यानी कि refractive index है प्रिज्म का वो है रूट टू। और थैंक यू गाइस।